दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के साथ में अपनी class 6 polity के चैप्टर नंबर 6 को डिस्कस करेंगे, जो कि आप सभी का है rural administration, यानी कि जो आपका गांव वगैरह का एरिया होता है वहां का प्रशासन आपका कैसे काम करता है। तो चलो फटाफट से इसको स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप सभी को बोलता है There are more than 6 lakh villages in India. Taking care of their needs for water, electricity and road connections is not a small task. अब यहाँ पे बोलते हैं कि जो हमारा इंडिया है इसके अंदर 6 लाख से भी ज़्यादा हमारे गांव हैं और इन सभी के बारे में ध्यान रखना कि इनके पास भाई पानी अच्छे से पहुँच रहा है, बिजली अच्छे से पहुँच रही है, या फिर जो हमारे रोड वगैरह हैं वो इनके अच्छे हैं या नहीं हैं। ये कोई छोटा मोटा आपका टास्क नहीं है, ये बहुत बड़ा आपका टास्क है। In addition to this, land record have to be maintained and conflict to need to be deal with. और बताता है कि इसके साथ साथ में यहाँ पे जो भी आपकी लैंड होती है उसके रिकॉर्ड रखना और कोई भी यहाँ पे वाद विवाद होता है तो उसको सुलझाना। A large machinery is in place to deal with all this. यहाँ पे बहुत बड़ी मशीनरी आपकी काम करती है इन सभी चीज़ों को डील करने के लिए। In this chapter we will look at the work of two rural administrative officers in some detail. इस चैप्टर के अंदर हम बेसिकली अपने दो rural administrative ऑफिसर्स के बारे में जानने वाले हैं और उनके काम के बारे में भी यहाँ पे स्टडी करेंगे कि वो कैसे काम करते हैं हमारे यहाँ पर और कैसे इनके वाद विवादों को यहाँ पे सोल्व करते हैं और उनके लैंड रिकॉर्ड को संभाल के रखते हैं। तो इसी के साथ आपको आगे बोलता है a quarrel in the village, यानी कि आपके विलेज के अंदर यहाँ पे एक वाद विवाद हो जाता है। Mohan is a farmer, his family owns a small agriculture field. बोलते हैं कि मोहन एक आपका किसान है और जो उसकी फैमिली है बहुत छोटे फील्ड, छोटे खेत के ऊपर काम करती है। Which they have been farming for many years, और उसके ऊपर वो बहुत सालों से खेती करते आ रही हैं। Next to his field is the Raghu land which is separated from his by a small boundary called a bund. अब बोलते हैं कि इसके अगले वाला खेत है वो रघु का है, जिसके पास बहुत बड़ी लैंड है खेती करने के लिए, और ये दोनों खेत कैसे बटे हुए हैं आपके, मानो कि ये तो हो गया आपके रघु का खेत और ये हो गया आपके मोहन का खेत। इनके बीच में आपकी छोटी सी बाउंड्री है जिसको क्या बोला है यहाँ पे, बंड। ठीक है, अब आगे बोलता है one morning Mohan notice that Raghu had shifted the bund by a few feet. एक दिन क्या होता है, जब मोहन सुबह सुबह अपने खेत में जाता है तो वो देखते हैं कि जो रघु था ना, उसने जो बंड था, उनकी बाउंड्री थी बीच को थोड़ा शिफ्ट कर दिया और मोहन के खेत का जो एरिया था उसको अपने खेत के अंदर मिला लिया। By doing so, he had managed to take over some of the Mohan's land and increase the size of his own field. और उसके बाद क्या हो गया, जो उसकी साइज था ज़मीन का मोहन का वो कम हो गया और रघु का साइज क्या हो गया, बढ़ गया। Mohan was angry but also a little frightened. उसके बाद क्या होता है, मोहन को बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आता है लेकिन वो यहाँ पर थोड़ा बहुत डरा हुआ भी रहता है।
Raghu's family owned many fields and beside his uncle was also the sarpanch of the village, but even so he plucked up courage and went to Raghu house. अब क्या होता है कि जो आपका रघु था बहुत अमीर इंसान था, उसके पास बहुत सारे खेत थे और साथ में जो उसका अंकल था वो क्या था, गांव का सरपंच भी था। लेकिन तभी भी जो र-, आपका मोहन था वो हिम्मत जुटाता है और उसके घर पे उसको ये बात बोलने के लिए जाता है। A heated argument followed. Raghu refused to accept that he moved the bund. He called one of his helper and they began shouting at Mohan and beating him up. उसके बाद क्या होता है कि जो आपका रघु है वो मना कर देता है मोहन को कि भाई मैंने कोई बंड वगैरह शिफ्ट नहीं की, ये आप मेरे ऊपर झूठा आरोप लगा रहे हो, और अपने जो उसके काम करने वाले होते हैं उनको बुलाता है और मोहन को पिटवाना वहाँ पे स्टार्ट कर देता है। This, the neighbors heard the commotions and rushed to spot here Mohan was being beaten up. They took him away. उसके बाद क्या होता है, जैसे तैसे करके जो गांव वाले होते हैं वहाँ मोहन को बचा लेते हैं पिटने से और वो वहाँ पे आके सारे मैटर को देखते हैं। He was badly hurt on his head and hand, और जो उसका हेड था और उसका हैंड था वहाँ पे बहुत ज़्यादा चोट मोहन को आ जाती है। He was given first aid and by one of his neighbors, his friend who also ran the village post office suggested that they go to the local police station and file a report. उसके बाद क्या होता है कि जो उसका एक नेबर था, पड़ोसी था, उसको थोड़ा बहुत पट्टी वगैरह कर देता है। फिर वहाँ पे उसका एक दोस्त था जो कि लोकल पोस्ट ऑफिस के अंदर काम करता था, वो उसको बोलता है कि तुम्हें हमारा जो लोकल पुलिस स्टेशन है वहाँ पे जाके इसकी रिपोर्ट करनी चाहिए। Other were doubtful if this was good idea because they felt they would waste a lot of money and nothing would come out of it. बाकी कुछ लोगों का मानना था कि अगर वो ऐसा करेगा तो उसमें बहुत ज़्यादा पैसा उसका लग जाएगा और बाद में कोई रिजल्ट भी यहाँ पे निकल के नहीं आएगा। Some people said that Raghu family would have already contacted the police station. और उसके बाद कुछों का मानना ये था कि जो रघु का परिवार था, यानी जो अमीर इंसान था, अमीर किसान था, उसका परिवार था, उसने पहले पुलिस से कॉन्टेक्ट कर लिया होगा। After much discussion, it was decided that the Mohan would go to the police station along with some of the neighbors who had seen the incident. उसके बाद क्या होता है कि बहुत सारे डिसीजन यहाँ पे लेने के बाद लास्ट में वो यही डिसाइड करते हैं कि जो मोहन है वो उसके कुछ पड़ोसियों के साथ पुलिस स्टेशन के अंदर जाएगा और अपनी रिपोर्ट को वहाँ पे लिखवा के आएगा। अब आगे देखते हैं area of the police station, यानी कि जो आपके पुलिस स्टेशन का एरिया होता है वो क्या चीज़ है। On the way to the police station, one of the neighbor asked, why don't we spend some more money and go to the main police station in the town? जब वो रास्ते में पुलिस स्टेशन के अंदर जा रहे थे तभी उनमें से एक गांव वाला उससे बोलता है, उसका यानी पड़ोसी बोलता है कि भाई हम अपना पैसा वेस्ट करके इस वाले पुलिस स्टेशन के अंदर जा रहे हैं, जबकि हम क्या करें थोड़ा और पैसा लगाएं और सीधा स-, शहर वाले पुलिस स्टेशन के अंदर जाके अपनी रिपोर्ट को वहाँ पे लिखवाएं, हो सकता है वो हमारी बात को सुने। It is not a question of money, we can register the case only in this police station because our village comes in the area of work.
अब उसके बाद बाकी लोग उसको समझाते हैं कि भाई पैसे की कोई बात नहीं, लेकिन बात इस बात की है कि हम जो हमारा जो एरिया है ना वो इस वाले पुलिस स्टेशन के अंडर आता है, इसलिए हम सिर्फ इसी पुलिस स्टेशन के अंदर अपनी रिपोर्ट को लिखवा सकते हैं। एक्सप्लेन्ड मोहन, और ये बात कौन बोलता है? मोहन बोलता है। Every police station has an area that come under its control. तो इससे आपको ये बात समझ में आती है कि जो हर एक पुलिस स्टेशन होता है ना उसके अंडर कुछ एरिया आता है और उसके अंदर सिर्फ उसी की चलती है। All persons in that area can report case और inform the police about any theft, accident, injury, fight etcetera. और बोलते हैं कि कोई भी बात होती है, यानी कि कोई चोरी होती है, एक्सीडेंट होता है, चोट लगती है, लड़ाई होती है, तो सभी की सभी रिपोर्ट उसी पुलिस स्टेशन के अंदर आपकी रिपोर्ट की जाती हैं। It is in the responsibility of the police of the stations to inquire, to investigate and take action on the case within its area. और ये जो आपका पुलिस ऑफिसर उस आपका स्टेशन का होगा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो भी आपने अपनी रिपोर्ट लिखवाई है उसको लिखे और उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करे, उसकी पूरी जांच करे और फिर आपको कोई बात बोले। If there is a theft in your house, which police station would you go to register your complaint? यहाँ पे बोलता है कि अगर मानो आपके घर में चोरी हो जाए तो आप कौन से पुलिस स्टेशन में जाओगे अपनी रिपोर्ट को लिखवाने के लिए, यानी कि ये क्वेश्चन पूछता है वो आपसे। तो इसका जवाब मेरे को आप मेरे को जरूर देना नीचे कमेंट करके। अब आगे बोलता है what was the dispute between Mohan and Raghu. जो यहाँ पे मोहन और रघु थे उनके बीच में क्या वाद विवाद यहाँ पे हुआ था। Why was Mohan worried about picking a quarrel with Raghu. और जो आपका मोहन था वो चिंता में क्यों चला गया था जब उसको पता लगा कि मेरे को रघु के साथ में फाइट करनी होगी। Some people said Mohan should report the matter to the police and others said that should not. What were the argument they gave? उसके बाद बोलते हैं कि कुछ बोलते हैं कि मोहन को भाई तुम्हें पुलिस स्टेशन में जाना चाहिए, कुछ बोलते हैं नहीं जाना चाहिए। तो उनकी आर्ग्यूमेंट क्या क्या इन्होंने रखी थी। तो चलो इसी के साथ हम आगे बात करते हैं, इन सभी का जवाब तो हम मेरे को दे सकते हैं। तो अब देखते हैं कि पुलिस स्टेशन के अंदर बेसिकली क्या होता है, the work at the police station. तो चलो इसको स्टार्ट करते हैं। When they reach the police station, Mohan went to the persons in charge, station house officer, old S H O, and told him what had happened. He also said that he wanted to give the complaint in writing. The S H O rudely buzzed him aside, saying that he could be uh, bothered to waste his time writing down minor complaints and then investigate them. Mohan showed him his injuries but the S H O did not believe him. अब यार होता क्या है कि वो होता है ना जो आपका मोहन, वो पुलिस स्टेशन के अंदर जाता है और एस एच ओ को बोलता है कि आप मेरी रिपोर्ट लिखो और मैं चाहता हूँ अपनी रिपोर्ट को रिटर्न के अंदर लिखवाना और चाहता हूँ कि आप इसको इन्वेस्टिगेट करो। लेकिन जो आपका स्टेशन का ऑफिसर होता है जिसको हम बोलते हैं एस एच ओ यानी कि स्टेशन हाउस ऑफिसर, वो मना कर देता है, कहता है कि मैं ऐसी छोटी छोटी कंप्लेंट्स को नहीं लिखूंगा और ना ही इनको इन्वेस्टिगेट यहाँ पे करूँगा। आप ऐसी छोटी छोटी कंप्लेन मेरे पास लेके आओगे और मैं इनको कैसे सोल्व यहाँ पे करूँगा।
उसके बाद क्या होता है, मोहन उसको अपनी इंजरीज यानी चोट दिखाता है कि मेरे को यहाँ यहाँ पे चोट भी आई है, उन्होंने मेरे साथ ऐसी मार पिटाई की है, लेकिन तभी भी एसएचओ यहाँ पे मना कर देता है। उसके बाद देखते हैं आगे क्या बात होती है। Show the above situation in the police station through a skit. They talk about how you felt playing Mohan role और that of the S H O और the neighbours. Could the S H O have handle the situation differently. अब आपसे यहाँ पे पूछते हैं कि जो एस एच ओ ने यहाँ पे किया बेसिकली वो सही किया या फिर नहीं किया। आपको क्या लगता है कि एस एच ओ को यहाँ पे क्या बातें करनी चाहिए थी, तो आप मेरे को कमेंट करके उनको जरूर बताना। Mohan was puzzled and did not know what to do. He was not sure why his complaint was not being recorded. अब मोहन बिल्कुल कंफ्यूज हो चुका था कि मैं क्या करूं और क्या नहीं करूं, और वो इस बात से चिंता में भी था कि भाई मेरी कंप्लेंट यहाँ पे नहीं लिखी गई। He went and called his neighbour into the office. They argued strongly that Mohan had beaten up in the front of them and had they do not rescued him he would have been injured very seriously. उसके बाद क्या होता है, मोहन अपने एक पड़ोसी को वहाँ पे लेके आता है और वो एस एच ओ के साथ वहाँ पे बहस करता है और उसको बोलता है कि भाई इसको हमारे सामने पीटा गया था, ये कोई आपको फेक चोट नहीं दिखा रहा है, बिल्कुल सही में पीटा गया था और सही में इसके साथ ऐसी कुछ सिचुएशन हुई है, अगर हम इसको नहीं बचाते तो इसको और भी चोट वहाँ पे आ सकती थी। They insisted that the case be registered. Finally, the officer agreed. He asked Mohan to write down his complaint and also told that people that they would send a constable next day to investigate the incidents. उसके बाद क्या होता है, पुलिस जो ऑफिसर होता है वो अपनी रिपोर्ट को वहाँ पे लिख देता है और बोलता है कि मैं अगले दिन आपके पास वहाँ पे कांस्टेबल भेजूंगा और वो आपके सारे सीन को वहाँ पे देखेगा कि भाई सही में क्या बातें हुई थी और फिर आपको वैसे सॉल्यूशन यहाँ पे प्रोवाइड कर देगा। तो आपको यहाँ पर क्या पता चला अपने पुलिस के रोल का अपने लोकल एरिया के अंदर। उसके बाद बात आती है आपके मेंटेनिंग लैंड रिकॉर्ड्स। अब आपको पता है कि आपके जो गांव वाले एरिया होते हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा आपके किसान लोग रहते हैं। अब उनकी जो लैंड होती है उसके रिकॉर्ड रखना थोड़ा डिफिकल्ट टास्क होता है। देखते हैं जो हमारी गवर्नमेंट होती है उसको कैसे मेंटेन करती है। You show the Mohan and Raghu were arguing heatedly whether the common boundary of their field had been shifted. आपने ये सभी देखा कि जो रघु थे और जो आपका मोहन था उन दोनों के बीच में वाद विवाद होता है उनकी ज़मीन को लेके कि भाई तुमने यहाँ पे बाउंड्री शिफ्ट की है। Is not it there a way by which they could have settled this dispute in a peaceful manner. क्या कोई ऐसा रास्ता यहाँ पे नहीं था जिससे वो अपने डिस्प्यूट को यहाँ पे बिल्कुल पीस में शांति से इसको सोल्व कर सकते थे? Are these records that shows who owns what land in the village. Basically आपको यहाँ पे ये बात बोलना चाहता है कि अगर ऐसा कोई रिकॉर्ड वहाँ पे होता कि भाई इस इंसान के पास इतनी भूमि है तो वो दोनों अपनी बात को यहाँ पे इजीली सोल्व कर सकते थे उसके पास जाके कि भाई आप हमें बता दो मेरी लैंड कितनी है, इसकी लैंड कितनी है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या लगता है कि ऐसी कोई चीज़ आपके गांव के अंदर कौन हैंडल करता होगा और कैसे हैंडल करता होगा? Let us find out how this is done. तो चलो इसको फाइंड आउट करते हैं कि कैसे इस काम को यहाँ पे किया जाता है।
Measuring land and keeping land records is the main work of the patwari. तो जो आपकी लैंड को मापना और उसका रिकॉर्ड रखना आपके सबसे किसका काम होता है, आपकी पटवारी का। The patwari is known by different name in different state. और जो आपका पटवारी होता है वो अलग अलग स्टेट्स के अंदर अलग अलग नाम से जाना जाता है। In some villages such as officer called the Lekhpal. कुछ के अंदर उसको क्या बोलते हैं स्टेट्स के अंदर लेखपाल, कुछ के अंदर बोलते हैं उसको कानूनगो और दी कर्मचारी और village officer etcetera. We refer to this officer as patwari. Each patwari is responsible for a group of villages. तो आज के चैप्टर के अंदर हम इसको पटवारी बोल के रेफर करेंगे और जो आपके लैंड वगैरह होती हैं इन सभी को लेकर आपका पटवारी ही रिस्पॉन्सिबल होता है। The patwari maintain and update the records of the village. और जो पटवारी होता है वही आपके रिकॉर्ड्स को, गांव के रिकॉर्ड्स को मेंटेन करता है और वही उनको अपने पास रखता है और वही उनका ब्यौरा आपको देता है। तो यार आज के पार्ट के अंदर इतना ही। अब नेक्स्ट पार्ट की वीडियो भी आप सभी के लिए जल्द ही लेकर आएंगे, तो उसको देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना और यार साथ में इस बेल नोटिफिकेशन को भी आप ऑन कर लेना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना, जिससे कि यार वो भी घर बैठे बैठे इजीली स्टडी कर पाएँ। तो आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।